Hello dear students, hello ATPians, welcome to ATP star Kota. तो आज बच्चों हम बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं। क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है आज के सेशन में बच्चों, हम प्रोबेबिलिटी का क्विक रिवीजन करेंगे। फाइव टू टेन मिनट्स में आप प्रोबेबिलिटी में इतना सीख लोगे कि यार अब आपसे बेसिक लेवल का कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो बच्चों यहाँ पर जो जेईई नीट की तैयारी कर रहे हैं 24 के लिए, उन लोगों के लिए भी आज का सेशन इंपॉर्टेंट है, और जो लोग आप, आ, टेंथ बोर्ड के एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए भी आज सेशन इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले प्रोबेबिलिटी होती क्या है। प्रोबेबिलिटी इज अ चांस कि इसके होने या नहीं होने का चांस क्या है। जैसे सपोज करो अगर आप कोई हेड और टेल, आपके पास कोई कॉइन है जिसमें क्या होते हैं हेड और टेल, आप उस कॉइन को टॉस कर रहे हो तो आपके पास हेड आने की और टेल आने के चांस क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है। तो इसके लिए एक बहुत बेसिक सा सिंपल सा फॉर्मूला होता है बच्चों प्यारे प्यारे कि number of trails which expected outcomes on total number of trails. अब यहाँ बात समझना, आपको मैं एक बेसिक सिंपल सा फॉर्मूला लिखाता हूं कि प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है बच्चों, प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है आपके पास फेवरेबल अपॉन टोटल। अब बात समझ, अब आपने कोई कॉइन टॉस किया तो सबसे पहले आपके पास टोटल आउटकम आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, या तो टेल आ सकता है या हेड आ सकता है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि भाई टेल आने की प्रोबेबिलिटी बताओ, प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल। तो आपने कहा टेल आना चाहिए, मतलब फेवरेबल में तो मेरा एक ही केस है और टोटल मेरे पास दो केस हैं, तो प्रोबेबिलिटी हो गई हाफ, प्रोबेबिलिटी हो गई हाफ। बात समझ में आई आपको? अब देखो यहाँ पर एक बेसिक सा क्वेश्चन कराया गया है कि अगर एक कॉइन को टॉस करें thousand times, we get four ninety nine times head and five zero one times tail. So अब आपके पास हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है भाई, कितने टाइम्स तो आया, फेवरेबल क्या है फोर नाइनटी नाइन और टोटल क्या है हजार, तो यहां पर हो गया बच्चों आपके पास फोर नाइनटी नाइन, ठीक है। तो अब यहां पर एक बात देखो कि भाई आपके पास, अब यहां पर समझ में आई आपको कि भाई टोटल क्या है, हजार है, क्लियर है यहां पर। अब बहुत सारे बच्चों कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर कॉइन को अगर हजार टाइम्स आपने टॉस किया है तो भाई दो हजार अपने पास टोटल आउटकम होने चाहिए। अरे बात समझ, उसने यहाँ डिफाइन कर दिया कि फोर नाइनटी नाइन टाइम्स तो हेड आया और फाइव जीरो वन टाइम्स टेल आया, मतलब उसने बता दिया आपको कि भाई इतने टाइम्स हेड आया और इतने टाइम्स टेल आया। तो अब वो प्रोबेबिलिटी पूछी है, क्लियर बात है। अगर मैं आपसे बोलता कि भाई एक कॉइन को टॉस किया गया और हजार टाइम्स तो बताओ हेड आने की प्रोबेबिलिटी, तो फिर आप क्या करते कि भैया हजार टाइम टॉस किया गया, हेड आने के लिए प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है, हेड कितनी बार आ सकता है, हजार बार आ सकता है, और टोटल कितने आउटकम्स थे टू थाउजेंड। तो अब यहाँ पे प्रोबेबिलिटी होती है आप, लेकिन उसने बता दिया आपको कि भैया इतने टाइम्स हेड आया, इतने टाइम्स टेल आया, तो आप प्रोबेबिलिटी बता दो। तो अब तो क्या है टोटल भैया हजार टाइम्स आ सकता है, कितने टाइम्स आया फोर नाइनटी नाइन टाइम्स आया, तो भाई क्या हो गया आपके पास जीरो पॉइंट फोर नाइन नाइन आपकी प्रोबेबिलिटी हो गई। तो यहाँ पे बच्चों आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो आपको समझने वाली बात थी, तो आप समझ गए होंगे I hope revision में।
अब देखो, अब यहां पर एक बात समझो कि भाई जो प्रोबेबिलिटी होती है, अब सपोज करना आपने कोई एक्सपेरिमेंट करा, कोई एक्सपेरिमेंट करा, उसमें आपके पास तीन टाइप के आउटकम्स आए, ए बी एंड सी। उन तीनों को टोटल मिला के आपके पास सैंपल स्पेस हो गया। मतलब आपके यहाँ सैंपल स्पेस में तीन टाइप के आउटकम आए, ए बी और सी। मतलब ए टाइप के कुछ आउटकम होंगे, बी टाइप के कुछ आउटकम होंगे और सी टाइप के कुछ आउटकम होंगे। तो इनकी जब मैं प्रोबेबिलिटी निकालूंगा तो वो क्या आएगी, टोटल टाइम्स क्या आएगी, वन आएगी। क्यों? क्योंकि प्रोबेबिलिटी टोटल क्या होती है, वन होती है। देखो आप, हेड आने की प्रोबेबिलिटी हाफ, टेल आने की प्रोबेबिलिटी हाफ, तो ये क्या हो गया, वन। अब लेकिन ये एक ही एक्सपेरिमेंट के अंदर होना चाहिए। जैसे कोई डाइस को थ्रो किया तो probability of one plus probability of two plus probability of three plus probability of four plus probability of five और प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ सिक्स क्या होती है, वन। क्यों? क्योंकि एक एक्सपेरिमेंट के अंदर टोटल आउटकम्स के हमने प्रोबेबिलिटी लिख ली और वो टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी आपके पास, वन आएगी। क्लियर बात, ये वाली बात समझ गए। अगर आपसे कोई बोल दिया जाए कि आपने एक डाइस को थ्रो किया, सेवन आने की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो सेवन आना एक टाइप का क्या है आपके पास, इम्पॉसिबल इवेंट है। तो बच्चों यहां पर वो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी आपके पास, जीरो हो जाएगी। ठीक है। और अगर मैं आपको बोलूं कि भैया आपने कोई कॉइन टॉस किया और उसमें हेड और टेल कुछ भी आ जाए, आने की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो आप बताओ कि जब आप किसको टॉस कर रहे हो कॉइन को, तो आपके पास हेड और टेल ही आएगा। तो बच्चों यहां पर श्योर इवेंट हो गया कि हाँ भैया मेरे को जो चाहिए वो आएगा ही आएगा, तो प्रोबेबिलिटी होगी आपके पास वन। ठीक है। और जो प्रोबेबिलिटी होती है वो जीरो हो सकती है और वन तक हो सकती है, इसके बीच ही वैल्यू होगी, इससे ज्यादा आंसर नहीं होगा। क्लियर है। अब बात, अब आपको बात समझ में आई थ्योरम ऑफ प्रोबेबिलिटी क्या है भाई, favourable upon total, favourable upon total. ठीक है, क्लियर बात है। अब आपने यहां पर एलिमेंट्री का मतलब भी समझ लिया और कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट का मतलब भी समझ लिया। अब कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या है कि बात सपोज करो आपको कोई बोल दिया जाए कि भैया मेरे इस एग्जाम में पास होने की प्रोबेबिलिटी 0.4 है, पास होने की प्रोबेबिलिटी 0.4 है, तो बताओ फेल होने की प्रोबेबिलिटी। तो आपको पता है probability of pass plus probability of fail is equal to कितना आएगा बच्चों, वन आएगा। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ फेल, क्योंकि फेल होने की प्रोबेबिलिटी भी क्या है, एक एक्सपेरिमेंट है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ फेल या पास, या तो मैं फेल होऊंगा या पास होऊंगा, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ फेल क्या हो गई, वन माइनस जीरो पॉइंट फोर, तो ये होगी बच्चों आपके पास जीरो पॉइंट सिक्स। क्लियर है बात समझ में आई यहां तक, क्लियर है। तो ये चीज बच्चों आपको मैंने समझानी थी और इसके लिए मैंने एक शॉर्ट ट्रिक और बताई है आपको टू डाइस को लेके। अब मेरे को एक बात बताओ आप कि अगर कोई कॉइन को मैं थ्री टाइम्स टॉस करूं तो उसके सैंपल स्पेस में कितने इवेंट आएंगे। ठीक है, अगर मेरे पास कोई कॉइन है उसको थ्री टाइम्स टॉस कर रहा हूं तो यहां पर जो बच्चों आपके पास टू की पावर थ्री और टू क्या है, टोटल क्या आउटकम्स आएंगे उनकी पावर क्या आ जाएगी, नंबर ऑफ टाइम्स। बस ऐसे याद रख लेना।
ठीक है, कितने आउटकम आएंगे सैंपल स्पेस में? एट। अगर मेरे पास कोई डाइस है, उसको मैं दो बार थ्रो कर रहा हूं, डाइस दो डाइस को थ्रो कर रहा हूं या दो बार थ्रो कर रहा हूं, तो बच्चों आपके पास कितने आएंगे? टोटल सिक्स आउटकम आते हैं, सिक्स की पावर टू मतलब थर्टी सिक्स। और अगर तीन बार थ्रो करता या तीन डाइस को थ्रो करता तो आपके पास आता सिक्स की power three, that is two hundred and sixteen. बात समझ गए आप ये वाली चीज। और डाइस में मैंने आपको एक मेथड बताया है बहुत आसान, ये वाला आप एक वीडियो देख सकते हो जिसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। यहाँ पर देखो मिनिमम सम क्या हो सकता है दो डाइस के लिए, फोर फाइव सिक्स, और यहाँ पर आ जाएगा आपके पास सेवन, यहाँ पर एट, यहाँ पर नाइन, यहाँ पर टेन, यहाँ पर इलेवन, यहाँ पर ट्वेल्व। और यहाँ लिख दो कि भाई टू सम आता है तो भैया कितनी बार आता है? एक बार। थ्री अगर सम आता है तो कितनी बार आएगा? दो बार, या तीन या चार या पांच या छह, और वापस पहाड़ पे से उतार दो। ट्वेल्व आने के लिए आपके पास फेवरेबल आउटकम कितने होंगे? वन। इलेवन आने के लिए फेवरेबल आउटकम कितने होंगे? टू। तो ये काम आप कर सकते हो, इतनी जरूरत आपको प्रोबेबिलिटी में पड़ने वाली है। फिर उसके बाद आपके पास क्या कार्ड्स वाले क्वेश्चन आते हैं। कार्ड्स वाले क्वेश्चन को लेके आपको क्या करना है, कार्ड्स याद होने चाहिए कि भाई थर्टीन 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 के चार डेक होते हैं, ठीक है। चार डेक मतलब एक हार्ट हो गया, एक आपका स्पैड हो गया, एक क्या हो गया आपके पास, एक डायमंड हो गया, और बचा कुचा एक आपके पास क्लब हो गया, ठीक है। ये चार टाइप के आएंगे आपके पास। इन चार टाइप के अंदर आपको वो कार्ड्स पता होने चाहिए, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आपको बता दी। I hope आपको जानकारी पसंद आई होगी। और भी चैप्टर्स के लिए मैं लाता रहूंगा, कमेंट में बता देना कि ऐसे कितने चैप्टर्स के लिए आपको चाहिए। फॉर्मूला रिवीजन भी हम लेके आने वाले हैं। तो मिलेंगे बच्चों अगले सेशन में। Thank you.